दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ एक बहुत ही डिफरेंट टाइप का काढ़ा जो कि आपके गले के अंदर की जो भी आपके कफ जमा है, जो बलगम जमा है, सूखी खांसी अगर आप लोगों को आती है, हड्डियों में बहुत ही ज़्यादा फीवर है, बहुत ही ज़्यादा अंदर से वीकनेस महसूस होती है, बहुत ही ज़्यादा फीवरिश फीवरिश लगता है, तो उन सब चीज़ों में ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और साथ ही साथ अगर बहुत ज़्यादा आपकी कफ जमा हो गई है, बलगम जमा हो गया है, उसमें ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद काढ़ा है। साथ ही साथ अगर आप लोग अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो भी ये काढ़ा बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और इस काढ़े के लिए हमें सिर्फ़ और सिर्फ तीन चीज़ों की ज़रूरत है और एक चीज़ हमें और चाहिए जिसकी मैं लास्ट में बताऊंगी कि उसका किस तरीके से हम यूज़ करेंगे। हम ले लेंगे एक चम्मच जीरा जो कि हम दाल में तड़का वगैरह लगाते हैं। एक जो गांठ अदरक है उसको हमने कद्दूकस कर लिया है और तुलसी के पत्ते मैंने थोड़े से ज़्यादा लिए हैं, तो तुलसी के पत्ते आपको थोड़े से ज़्यादा लेना है। हमें लेना है एक खाली बर्तन और उसमें डालना है हमें दो गिलास पानी। याद रहे कि इस काढ़े को हम डबल पानी डालेंगे और जब ये काढ़ा जब एक गिलास पानी जल जाएगा तब हमारा एक गिलास जो पानी तैयार होगा वही होगा हमारा बिल्कुल परफेक्ट काढ़ा। और लास्ट में हम इसमें एक भी चीज़ और ऐड करेंगे, वो चीज़ क्या है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो हमने ये जो भी तीन चीज़ें थी हमारी, जीरा, अदरक और तुलसी का पत्ता, इसको हमने ऐड कर दिया है पानी में। और उसके बाद हम इसको पहले अच्छे से पकाएंगे और इसको पकने में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, लगभग दस मिनट इसको लग जाएगा पकने में, क्योंकि पहले इसको आप थोड़ी सी तेज़ आंच में पका के पानी गर्म कर सकते हैं। उसके बाद हमें इसको बहुत धीमी आंच पे पकाना है, क्योंकि धीमी आंच पे पकेगा तो भी इसके जो हमने इसमें चीज़ें डाली हैं उनके जो गुण है वो पानी में आएगा और तभी ये जो हमारा काढ़ा है बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो आप देख सकते हैं कि पहले मैंने इसको हल्का सा तेज़ आंच पे पकाया, उसके बाद जो मैंने आंच थी गैस वो बिल्कुल धीमी कर दी है और ये बहुत धीमी आंच पे ये बहुत टाइम तक पकता रहेगा, पकता रहेगा। ये जो काढ़ा है आपको गरम-गरम पीने से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा और अगर हो सके तो इसको आप सुबह अगर खाली पेट पिएंगे तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर सुबह आप नहीं पी सकते हैं तो आप चाहें तो इसको दिन में कभी भी पी सकते हैं, ऐसी कोई बंदिश नहीं है कि आपको सिर्फ सुबह ही पीना है। लेकिन सुबह अगर आप पिएंगे और रात में सोने से पहले पिएंगे तो बहुत अच्छा है। अंदर में जितनी भी आपके बलगम जमा है, कफ जमी है, अगर आप बहुत ही ज़्यादा थकावट सा महसूस करते हैं, उन सब चीज़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और ये काढ़ा क्या होता है कि हम एक ही तरीके का काढ़ा रोज़ रोज़ पी पी के ऊब जाते हैं, तो आप थोड़ा सा बदल बदल के पी सकते हैं। मेरे चैनल पे और भी बहुत सारे काढ़े की वीडियो आपको मिल जाएगी। तो इस स्टेज पे हम इसको ढक देंगे और ढकने के बाद हम इसको लगभग दो मिनट के लिए छोड़ देंगे गैस ऑफ करके। उसके बाद आप देख सकते हैं कि इसको मैं छान रही हूँ।
और मेरा जो पानी है वो एक गिलास बिल्कुल जल चुका है, मैंने दो गिलास से ज़्यादा पानी डाला था और आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा काढ़ा है बिल्कुल रेडी है। अब ये जो काढ़ा है हमें दो तरीके से पीना है। अगर आप अपना वज़न साथ ही साथ कम करना चाहते हैं, हल्का सा आप चाहते हैं थोड़ा सा आप फिट रहें, तब आप इसमें ऐड कर सकते हैं हल्का सा काला नमक और नींबू ऐड कर सकते हैं और पीने में भी बहुत चटपटा और बहुत टेस्टी लगेगा। बट अगर आप इसको सिर्फ खांसी, कफ और इन इन सब चीज़ों के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं एक चम्मच शहद। अगर आप शहद नहीं पीना चाहते या फिर नींबू भी नहीं डालना चाहते तो आप इसको बिल्कुल प्लेन ही पी सकते हैं। कोई कड़वा नहीं लगने वाला है आपको, ये कोई आ, मतलब बहुत ही ज़्यादा ख़राब नहीं लगने वाला है। टेस्ट इसका बहुत ही स्वादिष्ट आएगा। तो ये जो काढ़ा था मैंने लगभग चार लोगों के लिए बनाया है क्योंकि मेरे घर में चार लोग थे, तो आप उसी हिसाब से चीज़ें ले सकते हैं। तो मैंने चार लोगों के लिए बनाया था, हालांकि हमने गिलास भर भर के नहीं पिया, एक ही एक कप पिया। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। चैनल पे एक बार विजिट करना क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोज़ हैं इससे रिलेटेड। मिलती हूँ ऐसे ही किसी यूज़फुल वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपने घर में रहें, सुरक्षित रहें, सेफ रहें। Love you all, bye.